मैं आप तक यह मेंसेज पहुचाना चाहता हूं कि हमारे हाँ वैक्सिनेशन का बहुत बड़ा एक प्रॉब्लम खड़ा हो गया है कि लोग वैक्सिनेशन में कॉपरेट करने से मना कर रहे हैं तो अभी हमने देखा कि एक दो दिन से इसमें कैम्प भी और्गनाइज हुए हैं मैंने आज ब्लॉग मेडिकल ऑफिसर महोर को डिरेक्शन दे दी है कि हमें पूरा डेटा पंचायत वाइज मिल जाएगा शाम तक कि किस पंचायत में क्या स्टेटस है वैक्सिनेशन का और उसके हिजाब से हम स्ट्राटेजी डिजाइन करेंगे तो मैं आप से यही गुजा करूंगा कि स्ट्राटेजी सब एक तरफ है जब तक पप्लिक अपॉपरेशन वैक्सिनेशन में नहीं होगा तब तक वैक्सिनेशन पॉसिबल नहीं है जो जो इशूज वैक्सिनेशन में लोगों के सामने आ रहे थे मैं थोड़ा सा वो डिटेल में आपको बता दूँ पह तो अगर जिन जिन को ये लगता था इसे रोजा मक्रूब होता है और कुछ और चीज़ होती है तो उनको मैं बता दू है इसा कुछ नहीं है दूसरा जो मैंने लोगों के मादम से सुना है या जो रूमर सुने है कि इसमें फर्टिलिटी का प्रॉब्लम आता है कि जो बच्च यही चीज़े फैलाई गई थी और लोगों को यही कहा गया था यह कहीं न कहीं से उट गई थी तब यह बात कि इसे अगर आप पोलियो का वैक्सीन लगाएंगे मलेरिया का वैक्सीन लगाएंगे तो बच्चे पैदा करने की सलाहियत में कमिया थी ऐसा कुछ भी नहीं है बिल्कुल जिस तरह पोलियो का मलेरिया का वैक्सीन बिल्कुल सेफ था बिल्कुल जिस तरह डिप्थेलिया का हैपिटाइटिस का सब का वैक्सीन बिल्कुल सेफ है यह बिल्कुल करोना का वैक्सीन बिल्कुल उसी तरह है अगर आपको याद होगा तो इससे पहले जब प पोलियो की ड्राइब्स और्गनाइज की थी उससे आपके बच्छों को पोलियो नहीं हुआ उसी तरह अगर आज 45 से अबो जो लोग है वो वैक्सीन करवा लेते हैं तो वो कोविड से बचेंगे दो महर बरा महरपानी किसी भी रुमर पे ध्यान ना देन जिनको भी लोग, किसी भी लोग, किसी भी इनसान को कोई खच्छा है, कोई प्रॉब्लम है, कोई डाउट है चार जोनल मेटिकल ब्लॉक्स हैं हमारे पास, दर्माडी में, अरनास में, महोर में और चसाना पास चारों में doctors बैठे हुए हैं डॉक्टर रोहित, डॉक्टर मुजफर, डॉक्टर विरेंदर और फिर बाकी भी कई doctors बैठे हुए हैं जैसे डॉक्टर अश्रफ कोली वगेरा जो ब्लाक मेडिकल आफिसर है तो ये सारे doctors जो बैठे हुए हैं आप इनसे direct contact कर सकते हैं और आप इनसे direct पूछ सकते हैं कि ऐसा कोई problem है या नहीं सब आपको गलत guide कर सकते हैं लेकिन doctors कभी गलत guide नहीं करेंगे आपका SDM आपको कभी गलत guide नहीं करेंगा इसमें आप देखेंगे तो सारी government machinery इसी का part बन गई है आपने ये भी notice किया होगा कि किस तरह अरनास police ने पिछले एक दो तीन दिन से कितनी मेहनत से अपनी force deploy करके medical department के साथ तावन करके उन्होंने camps organize करवाने की कोशिश की है तो कोई भी department हो police है, admin है, medical है, food supplies है कोई भी है, सब ही अभी यही चाहते है कि आप vaccination लगवाएं और अपने आप को corona से बचाएं मैं फिर यही बात आप लोगों के सामने दोराना चाहूंगा, कि रमजान का रोजा अगर आपको लगता है, अब रमजान नहीं रहा, तो आप vaccination लगवाएं दूसरा, अगर आपको लगता है कि इससे fertility problem आएगा यानि बच्चे पैदा करने की सलाहियत में कोई कमी आएगी, ऐसा कुछ भी नहीं है ऐसी कोई दवाई नहीं होती जिससे बच्चे पैदा करने की सलाहियत में कमी आती, ऐसा कोई यह चीज नहीं होती, यह बस आपकी यह बस एक रूमर होता है कि लोग फैला देते हैं इस चीज को और फिर फैला के यह आम लोगों तक पहन जाता है और फिर लोग इस पर बरोसा करने लगते हैं वाटसाप के forward messages पर यकीन ना करें Facebook की knowledge पर यकीन ना करें जब तक Health and Medical Education Department जो specialist है इस फिल्ड के वो कोई चीज ना बोले वो कोई बात ना बताए तब तक बराए महरबानी किसी भी चीज पर यकीन ना करें जिस दिन Health का कोई डॉक्टर आपको कहें कि यह सेफ नहीं है उस दिन आप वैक्सीन दाने इससे किसी भी चीज का कोई प्रॉब्लम नहीं होता इन फैंक बहुत सारे लोगों को तो इससे बेसिक जो वैक्सीन लगा कि बेसिक अगर फीवर भी हो जाए वो भी नहीं हुआ तो मैं आप सबसे गुजारिश करता हूँ कि Administration, Police, Medical Education सबके साथ cooperate करें Camps लगे हुए हैं आज भी Police और Medical Education ने Camp लगाया है दर्माडी में एक अनोड में लगाया है कल से और Camps की strategy हम लोग बनाएंगे जो organize होंगे आगे जाके और उसके बाद ब्राइन महरबानी जहां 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 Camp लगे हैं जिस दिस दिन लगे मैं सरपंच साहिबान, पंच साहिबान और सारे मौजज़ लोगों से जो दर्माडी के और महूर के हैं जर्नलिस्ट हैं और पड़े लखे लोग सब से गुजारिश करता हूँ कि एक Information Awareness Campaign शुरूर रखें और हर तरफ, हर मोके पर जहां भी मौका मिलें बराए मेलवानी, वैक्सीन लगवाएं उसके साथ साथ टेस्टिंग जारी है हम लोग, आप लोगों ने देखा होगा कि पटियां में जो हालात हुए, वो क्या, कैसे हुए आपने देखा होगा कि साथ से जाइद बंदा वहाँ पॉसिटिव वाया एक शाधी की वज़ा से आप से यही गुजारिश है कि S.O.P.s फॉलो करें डिस्टिंस रखें अभी शाधियां एवाइड करें 20 बंदा शाधी में लाउड से उतने ही जाएं मैं ये बाद भी अब आपको बता दूँ कि अगर दुबारा ऐसा कुछ हुआ तो अब सक्त कारवाई होगी क्योंकि इस बार तो चले हमने ज्यादा शायद नहीं किया लेकिन अगर दुबारा ऐसा हुआ तो हम रिटिं में उसके खिलाफ एक्शन करवादेगी मैं लतीफ रजा चेनल कीजे सबस्क्राब ताकर हर एक अपडेट आप तक पहुँचती रहे